हर सपने को अपनी सांसों में रखो, हर मंजिल को अपनी बाओं में रखो, जीत आपकी होगी अपने लक्से को बस निगाओं में रखो नमस्कार, रिम डिफेंस अकेडमी के यूट्यूब चैनल पर आप सबका स्वागत करता हूँ दोस्तो आज अपन बात करेंगे राजस्थान पुलिस साभी इंस्पेक्टर फिजिकल तयारी करने वाले बच्चों के लिए कल मैंने एक वीडियो में बताया था आपको की राजस्थान पुलिस साभी इंस्पेक्टर की तयारी करने वाले उन बच्चों के लिए जो जैपूर का खर्चा वह नहीं कर सकते या जो जैपूर आके अकेडमी में तयारी नहीं कर सकते उन बच्चों के लिए हमने ओनलाइन कोर्स का प्लान किया है और आपने एक ही दिन में जो प्यार दिया है जो मेरी भावनाओं का जो आपने सम्मान किया है और काफी संख्या में बच्चों ने एप्लिकेशन डाउनलोड किया है और फिजिकल तयारी ओनलाइन करने के लिए जो मानस बनाया है उस सब के लिए आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद आज मैं उसी कड़ी में बात करूँगा आपसे हम ये पूरा प्लान आपके लिए कैसे करेंगे सबसे पहले दोस्तों मैं बता दू आपको कि फिजिकल के अंदर क्या क्या होगा तो 500 नमर का आपका फिजिकल होगा जिसमें से 50 नमर लाने अनिवारिये हैं अगर 50 से कम नमर आते हैं तो आप चाये कितना भी अच्छा रिटन एक्जाम आपका है आप फैल गोसित होंगे यानि कि आप आगे की प्रकेरिया से बाहर कर दिये जाएंगे अब इसके लिए आपको समझना है कि तीन-तीन इवेंट दिये गए हैं और तीनों इवेंट के अंदर अलग-अलग पास होना जरूरी नहीं है कोई सा भी एक इवेंट में अगर आपके जीरो नमर आते हैं तो भी आप फिजिकल आराम से पास कर सकते हैं और ये 100 नमर आपके दोस्तों इंटर्यू में आपकी मेरिट बनाने में काम आने वाले हैं तो बहुत ही इंपोर्टेंट है एक एक नमर का लास्ट में बहुत अंतर होता है और उसके लिए ये फिजिकल है वो बहुत इंपोर्टेंट बन गया है और दो इवेंट अगर आपके कोई से भी अच्छे है तो आप आराम से इंटर्यू में सामिल हो सकते हैं तो पहले मैं आपको बताऊंगा कि फिजिकल में क्या-क्या होगा इस पूरे वीडियो के अंदर जो बच्चे पहली बार चैनल पे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं जो बच्चे नियमित रूप से मेरे स्टूडेंट हैं वो एक बार वीडियो को लाइक करें और दोस्तों पूरा देखिए आपके लिए भी इसमें कई चीजे होंगी जो आपको इससे मदद मिलेगी आपको फिजिकल तैयारी अच्छी बनाने के लिए साथ में ओनलाइन तैयारी का मेरा प्लान क्या रहेगा किस तरह से हम ओनलाइन आपको पूरी तैयारी करवाएंगे साथ में आपको तयारी कैसे करनी है तो इन तीन टॉपिक्स को में टस करूगा इस वीडियो में सबसे पहले फिजिकल में क्या-क्या होगा तो फिजिकल दोस्तों बोईज के लिए जो दिया हुआ है इसमें बोईज के लिए क्या-क्या होगा 100 मिटर की दोड है और 100 मिटर की दोड अगर आप 14 सेकिंड से कम टाइम में करते हैं 14 सेकिंड से अगर कम टाइम आप लेंगे इसके अंदर तो आपको दोस्तो 40 नमर भी लेंगे 40 मार्क्स का होगा यह इसके बाद अगर आप 15 सेकिंड तक का टाइम लेते हैं 15 सेकिंड तक का टाइम तो आपको 25 मार्क्स मिलने वाले हैं, अगर आप 16 सेकिंड के अंदर-अंदर कंप्लीट करते हैं अपनी रनिंग, तो आपको 15 मार्क्स मिलेंगे, और 16 से अगर एक भी माइक्रो सेकिंड आपने उपर लिया, उस कंडिशन में आपको 0 अंक मिलेगा, बट आपको भार नहीं किया जाएगा, इसके बाद, लोंग जब में अगर आप 15 फिट से ज़्यादा करते हैं, 15 फिट से ज़्यादा अगर लोंग जब आपका होगा, तो आपको 30 नमर मिलेंगे, अगर आपका 14 फिट से ज़्यादा लोंग जब होगा, तो आपको 20 नमर मिलेंगे, और अगर आपका 13 फिट से ज़्यादा लोंग जब होगा, तो आपको 10 मार्च दिये जाएगे, 13 फिट से कम रहने पर आपको लोंग जब में 0 नमर मिलेंगा, साथ ही एक चीज और बहुत important है कि long jump में एक ही chance मिलेगा ये भी आपको ध्यान रखना है तीन chance नहीं होगे single chance होगा इसके बाद चिनप होगा दोस्तों और चिनप के अंदर अगर आप 7 या 7 से ज़्यादा चिनप लगाएंगे तो आपको 30 हंक मिलेगे अगर आप 6 से ज़्यादा लगाएंगे तो आपको 20 नमर मिलेगे और अगर आप 5 चिनप से ज़्यादा लगाते हैं तो आपको 10 हंक दिये जाएंगे 5 से कम चिनप अगर आपकी रहती है उस condition में 0 हंक मिलेगा यानि कि 3 इवेंट के अंदर आपको 50 नमर शे ज़्यादा लेने हैं पास होने के लिए आगे की प्रक्रिया में सामिल होने के लिए गल्स के लिए जो क्राइटीरिया रखा हुआ है 100 मिटर की दोड अगर आपने 17 से किंड से पहले कमप्लीट किया है तो आपको 40 हंक मिलेगे अगर आपने 18 से किंड के अंदर कमप्लीट किया है तो आपको 25 हंक मिलेगे और अगर आपने 19 से किंड के अंदर कमप्लीट किया है तो आपको 15 मार्क्स मिलेगे 19 से किंड से ज़्यादा अगर आपने टाइम लिया तो 0 हंक मिलेगा लोंग जंप दोस्तों अगर आपने 10 फिट या उससे ज़्यादा complete किया है 10 फिट या उससे ज़्यादा complete करेंगे तो 30 अंक मिलेंगे अगर आप 9 फिट या उससे ज़्यादा करेंगे तो उस condition में 20 अंक मिलेंगे और अगर 8 फिट या उससे ज़्यादा करेंगे तो आपको 10 अंक दिये जाएंगे 8 फिट से कम लोंग जंप अगर रहता है तो आपको 0 अंक मिलेगा और शेम उसी तरह से इसमें भी गर्ल्स के लिए भी एक ही चांस रखा है आगे देखते हैं अपन सोट पुट और ये सोट पुट होता है गोला लोहे का और इसका वजन होता है 4 किलोग्राम 4 कीजी का ये गोला होगा और अगर इसको आप 16 फिट या उससे ज़्यादा फैकते हैं तो आपको पूरे 30 अंक मिलेगे अगर आप 15 फिट तक फैकते हैं तो उस कंडिशन में आपको 20 अंक मिलेगे और अगर आप इसको 14 फिट फैकते हैं तो आपको 10 अंक दिये जाएंगे 14 फिट से कम फैकने पर आपको 0 अंक मिलेगा बट परक्रिया से बाहर नहीं किया जाएगा तो इस तरह से ये गल्स के लिए बेटियों के लिए फिजिकल का स्टेंडर्ड रखा है हिंड्रेड नुमर का अब इसके बाद में आपन देखते हैं एक्स सर्वीसमें के लिए एक्स सर्वीसमें के लिए भी सेम इसी तरह से 100 मिटर की दोड़ अगर आप 17 सेकिंड के अंदर कम्प्लीट करते हैं तो उस कंडिसर में आपको 40 अंक मिलेगे अगर 18 सेकिंड के अंदर कम्प्लीट करते हैं 25 अंक मिलेगे और अगर 19 सेकिंड के अंदर कम्प्लीट करते हैं तो आपको 15 अंक दिये जाएंगे और 19 सेकिंड से अगर ज्यादा टाइम लेगे 0 अंक मिलेगा लास्ट में अगला आपका लॉंग जंप है अगर आप 13 फिट या उससे ज़्यादा अगर जंप करते हैं तो उस कंडिशन में आपको 30 अंक मिलेंगे अगर 12 फिट या उससे ज़्यादा करते हैं तो आपको 20 अंक दी जाएंगे अगर 11 फिट या उससे ज़्यादा अगर आप करते हैं तो 10 अंक मिलेंगे चिनप में भी सेम इसी तरह से अगर आप चिनप पांच याउस से ज़्यादा करते हैं पांच चिनप याउस से ज़्यादा करेंगे तो तीस अंक मिलेंगे अगर चार चिनप याउस से ज़्यादा अगर आप करते हैं तो बीस अंक मिलेंगे और अगर तीन चिनप अगर आप क जीकल तेयारी कैसे करवाएंगे तो उसके लिए सबसे पहले तो आपको application download करना है play store से मिलेगा आपको rim defense academy वो application आपको download करना है और उसके बाद उसमें आपको पूरा process दिया हुआ होगा एक help line नमर हैagen जो नीचे description में लगा हुआ है उस नम्मर पे आप कोल कर सकते हैं, पता कर सकते हैं, साथ में जो आपको application डाउनलोड करना है, उस application का भी link description में है, यहां से जाके आप application डाउनलोड कर लीजिए, और उसके बाद फिर आपको इस तरह से मैं पूरी तयारी कराने वाला हूँ, सबसे पहले क्या होगा, आपको य समझ लीजिए एक बार, सबसे पहले हमें physical के लिए सामाने instructions क्या क्या है, कौन-कौन सी सामाने जानकारी जो आपको physical से समंदित चीए, जिसमें आपका पहनावा क्या होगा, ground आप कैसा होना चीए, घर में कर सकते हैं आप नहीं कर सकते हैं, या सुबह करना आपको या शाम क करना है, क्या आपको खाना है, खाली पेट करना है, कौन शी exercise को आपको कितनी बार करना है, ये सारी चीज सामाने निर्देश और सावधान या कौन-कौन सी है, सबसे बड़ी दिक्कत दोस्तों, physical तैयारी में यह आती है, कि हम बिना trainer के, खुद से जब physical तैयारी करते हैं, तो चोट लगने का सबसे ज़्यादा डर रहता है, हमें ये भी पता होता है कि कौन शी exercise कैसे सही होगी, कैसे गलत होगी, शिरफ अकिला running करने से, अकिला direct ground में जाके long jump करने से, या chin up के लटकने से, चिन up नहीं होती, long jump ground में दोड के करने से long jump नहीं होता, उसके कुछ instructions होत हैं, कुछ चीजें उसमें सावधारी रखने वाली होती हैं, और उनको follow करने से ही आपका physical improvement होगा, वो जिम्मेवारी मेरी है, आपको कैसे कराना है, इसके बाद आपको physical के लिए डाइट क्या रखनी है, आपको physical के लिए वजन का क्या importance है, physical के लिए वजन आपका ज्यादा warm-up की होती है, इसके बाद आपको running कैसे करना है, और रोज कितनी running करनी है, कितनी running परियापत है सब inspector का physical pass करने के लिए, उस पे भी मैं बात करूँगा, अलग से मेरे ये सारे videos मिलेगे आपको, जो course हम आपके लिए launch कर रहे हैं application के उपर, उसमें ये सारे videos मेरे होंगे, एक पार्ट के रूप में, और दूसरे पार्ट के रूप में मैं आपको करा हूँ मा, day 1 से लेके, day 30 तक, 30 दिन तक मैं आपके साथ हूँ, जिसमें हर दिन का exercise का package, time table आपको बताने वाले हैं, इसके बाद, stamina वाली exercise से क्या फायदा मिलता है, और कौन-कौन शी exercise है, जिससे हमार को कूल डाउन कर सकते हैं, पूरा एक प्रोसेस होता है, फिजिकल का, वो सारे वीडियो के बादे मिसे मैं आपको समझाने वाला हूँ, साथ में long jump के लिए, कौन-कौन सी exercise है, long jump हम इप्रू कैसे कर सकते हैं, tips क्या-क्या है, इसके लावा उसमें long jump करते समय में, क्या-क्या साथा नहीं रखनी है, क्योंकि सबसे risky event होता है, दोस्तों, long jump, और एक ही chance होने की वज़े से, यह वैसे भी risky हो गया, marks के मामले में भी, तो दोनों ही चीजों पे हम, सारी चीज़े आपको समझाएंगे, कि कैसे आप foul से बच सकते हैं, कैसे आप चोट लगने से बच सकते है और कैसे आप अपना long jump पे improve कर सकते हैं, इसके बाद देखते हैं, चिनप के लिए exercise कौन कौन सी होगी, चिनप हम क्यों नहीं लगा पाते हैं, चिनप हमें कैसे improve करना है, और चिनप ही एक ऐसा event है, जो आपको confidence दिलाएगा समी inspector के physical में, बाकी जो दोनों event हैं, वो बहुत ही अलग type के हैं, जिनमें कितना भी practice कर लो, फिर भी आपको confidence नहीं आएगा, बड़ चिनप बहुत important है, जो आपकी 30 नमर लड़कों के लिए तो special है, तो इसके लिए क्या क्या tips हैं, और सावधानी हमें चिनप के लिए क्या क्या रखनी हैं, इसके बाद चलते हैं, पर हमकी 100 म करने के लिए आपके लिए कौन कौन सी exercise हैं, जिनके हम टाइम अबरा सेकंड कम कर सकते हैं, 100 मिटर के लिए आपके लिए tips कौन कौन सी होंगी, और सावधानी आपको क्या क्या रखनी है, 100 मिटर के लिए, वो सारा भी में एक अलग से वीडियो में बताने वाला हूं, साथ म गोला सोट फुट गर्स के लिए जो होता है, उसके लिए कौन कौन सी exercise हैं, कैसे हम गोला improve कर सकते हैं, उसके लिए सावधानी क्या क्या रखनी है, गोला फैक्ते समय, ये सारी चीजों के दोस्तों आपको अलग अलग वीडियो मिलेंगे, ये सारे topics के मेरे अलग अलग काराओं की day first, पहले दिन, बाकी instructions मैंने सारे बता दिये, अब आप जब ground में जाएंगे, उस समय आपको क्या क्या करना है पहले दिन, example के लिए लिए है मैंने सिर्फ सबसे पहले 5 मिनट का warm up करना है, उसके बाद 10 मिनट आपको running करनी है, running किसी speed से करनी है, कितने देर में कितनी दूरी तै करनी है, पहले कैसे करना है, last में कैसे करना है, sprint कम लगाना है, ये सारी चीज में इस चीज में cover करूँगा, इसके अब वो stamina वाली exercise कौन सी होगी, वो आपको मैं पहले बता चुका हूँ, stamina वाली exercise बताऊंगा, मैं करके आपको एक-एक exercise, कि कौन-कौन सी exercise है, जो हमें stamina देती है, इसके बाद आपको पहले दिन आपको chin up की exercise करनी पड़ेगी, सबसे पहले तीनों events के अंदर, सबसे आसान ज चोट लगने का डरनी होता है, तो वो मैं आपको पहले दिन से सिखाना शुरू करूँगा, first day उसकी जो exercise होंगी, वो हमें 15 मिनट करनी पड़ेगी, जिसमें हमें हातों को मजबूत बनाना है, हमारे कंदों को power देना है, साथ में हमारी पेट को मजबूत बनाना है, पेट की वो भी आपका खतम करना पड़ेगा और वो जिम्मेवारी मेरी है, दोनों ही चीजों का 50-50% रोल रहता है, 50% आपकी बोड़ी में स्टेमिना होनी चीए, और 50% आपका माइंड सेट होना चीए, तो वो दोनों चीज हम बैलेंस करेंगे, अब इसके बाद में 10 मिनट आपको कूल डाउन करना है, और 15 मिनट आपको पेन रिलीफ एक्सरसाइज भी मैं कराऊंगा, क्योंकि जैसे ही हम फिजिकल एक्टिविटी सुरू करते हैं, तो बोड़ी में कहां कहां पेन हो सकता है, कौन से पेन को हम कैसे रिलीफ कर सकते हैं, पेन कितने तरह का होता है, कौन सा पेन है, जो पर्मानेट होता है, कौन सा पेन है, जो टेंपरेरी होता है, जो जितनी देर हम एक्सरसाइज करते हैं, उतनी देर होता है, और कुछ पेन ऐसे होते हैं, जो एक्सरसाइज से रुकने के बाद में भी होते हैं, तो दोनों तरह के पेन में हम क्या-क्या help ले सकते है कौन-कौन शी exercise उनको relief कर सकती है वो exercise में आपको करके बताने वाला हूँ तो इस तरह से मेरे जो पहले वाले वीडियो है जो instructions वाले काफी वीडियो है वो तो आपको अलग से मिलेंगे और ये day one wise day one two three four ऐसे 30 days तक आपको किस दिन क्या क्या करना है long jump आपको कब से शुरू करना है hundred meter आपको कब से शुरू करना है और किस तरह से हमें उनको improve करना है ये सारी चीजों पर हम विस्तार से मैं आपके लिए रोज एक वीडियो रखूंगा इस तरह से मैंने प्लान किया आपके लिए online physical तयारी कराने के लिए अगर आपको विश्वास है रिम डिफेंस अकेडमी की अनुबावी फैकल्टी पर अगर आपको विश्वास है मेरे उपर तो राजस्तान पुलिस समींस्पेक्टर का फिजिकल कराने की पूरी जिम्मेवारी लेता हूँ अगर आप जब पुरा के करना आप आप आकेडमी में अभी बी एडिमिशन चल रहे हैं आप आरामसे यहां के भी कर सकते हो और जो बच्चे यहां नहीं आ सकते वो बच्चे एपलिकेशन डाॉनलोड करेए और एक नामवातर की सुल्ख में शिर्फ इस लिए सुल्ख भी मैंने इस लिए रखा है कि जिस से कि आपका इंट्रेस्ट बना रहे हैं क्योंकि दोस्तों फ्री की चीजे ज्यादा दिन नहीं चलती हैं और फ्री में मैं यूट्यूब पर लगातार आपके लिए करा रहा हूं तो वहां से भी आप कर सकते हैं जो बच्चे नामात्र का सुल्क भी अगर पे नहीं कर सकते तो बहुते हैं तो प्ले स्टोर से जाके अभी डाउनलोड कर लीजिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है वहां से भी आप जाके डाउनलोड कर सकते हैं और ये पूरा कोर्श आपका ऐसा ही फिजिकल ऑनलाइन आप कर सकते हैं दोस्तों किस्मत आपको मौका देती है परन्तु आपकी मेहनत सब को चोका देती है, तो जितनी मेहनत आप करेंगे, उतना ही सफलता के नजदिक होंगे, क्योंकि सफलता का कोई सोटकट नहीं होता है, शिरफ मेहनत ही एक मात्र विकल्प होता है, ये चीज़ आपको हमेशा याद रखनी है, कैसे लगी मेरी दिवी जानकारी, अगर अच्छी लगी है, तो लाइक करिए, सेयर करिए, और कमेंट करके मुझे भी बताए कितना फायदा आपको इस चैनल से मिल रहा है, आज की लिए इतना ही, जैहिंग, ठेंक्यू, धन्यवाद, राजस्थान की नमबर वन डिफेंस अकेडमी से, ओनलाइन फिजिकल तयारी करने के लिए, प्ले स्टोर से डाउनलोड करें, रिम डिफेंस अकेडमी एप, लिंक डिस्क्रिप्शन में है,